स्टेज पे इंडिया गड़ बंदन के वरिश नेता खारगे जी, सोन्या जी, शरत पवार जी, भगवंत मान जी, चंपा सोरेन जी, अखिलेश यादव जी, तेजेश्वी यादव जी, सिताराम यचूरी जी, फरूक अब्दुल्ला जी, दी राजा जी, भटचारिया जी, महबूबा मुफ्ती जी, देरेको ब्रायन जी, कलपना सोरेन जी, तृची सिल्वा जी, सुनीता केजरिवाल जी, देवराजा जी, तिरु टोल जी, खुरूम अनिस उमर जी, और स्टेज से, मैं केजरिवाल जी, और सोरेन जी कभी नाम लेना चाहता हूँ, क्यों आज यहां है नहीं, मगर दिल में हम सब एक साथ खड़े हैं, भाई और बहनों, इंडिया गटबंदन के कार्य करता हूँ, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार, आज कल, IPL के मैच चल रहे हैं, देखते हो आप लोग, मैच फिक्सिंग शब सुनाएं आपने, सुनाएं, जब बहिमानी से, एंपायर पर दबाव डाल कर, प्लेयर को खरीद कर, कैप्टन को दरा कर, मैच जीता जाता है, क्रिकिट में उसको मैच फिक्सिंग कहा जाता है, हमारे सामने, लोग सबाग चुनाओ है, अंपायर किस ने चुने, नरेंद्र मोदी ने, हमारे टीम में से, मैच शुरू होने से पहले, दो खिलारियों को अरेस करके अंदर कर दिया, तो भाईयों और बहनों, ये जो चुनाओ हो रहा है, नरेंद्र मोदी जी, इस चुनाओ में, मैच फिक्सिंग करने की कोशिश कर रहे हैं, ये जो उनका, 400 सीट का नारा है, ये बिना EVM के, बिना मैच फिक्सिंग के, बिना सोशल मीडिया, और प्रेस पर दबाव डाल कर, खरीद कर, ये 180 पार नहीं होने जा रहा है, सब मिलाकर, आप देखिए, कॉंग्रेस पार्टी, विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी है, हमारे सारे के सारे बैंक अकाउंट, बैंक अकाउंट बंद कर दिये गए हैं, चुनाओं के बीच में, देश की सबसे बड़ी ऑपोजिशन की पार्टी के, सारे के सारे अकाउंट, बंद कर दिये, हमें कैंपेंच चलाना है, हमें लोगों को प्रदेशों में भेजना है, पोस्टर लगवाने हैं, सारा का सारा, जो हमारे रिसॉर्सिज हैं, बैंक अकाउंट बंद कर दिये गए हैं, तो यह कैसा चुना हो रहा है, नेताओं को धमकाये जाता है, पैसे देकर सरकारों को गिराये जाता है, नेताओं को जेल में डाला जाता है, केजरिवाल जी को, सोरें जी को, यह पूरी की पूरी मैच फिक्सिंग करने की कोशिश की जा रही है, कि और यह मैच फिक्सिंग सिर्फ नरेंद्रमोदी नहीं कर रहे हैं यह मैच फिक्सिंग नरेंद्रमोदी और हिंदुस्तान के तीन चार सबसे बड़े अरब पति मिलकर कर रहे हैं यह सच्चा ही है और यह मैच फिक्सिंग क्यूं हो रही है बाई और बेनों इसका सिर्फ एक लक्ष है कि हिंदुस्तान का सम्विधान जिसने इस देश के गरीब लोगों को भविश्य दिया सपने देखने का हक दिया उस सम्विधान को हिंदुस्तान के गरीब जंता से के हाथ से छीनने के लिए यह मैच फिक्सिंग की जारी है और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिस दिन यह सम्विधान खतम हो गया उस दिन यह हिंदुस्तान नहीं बचेगा इसको पुलीस से गंकी से नहीं चला जा सकता है यह जो सम्विधान है हिंदुस्तान की जंता की अवाज है हिंदुस्तान के दिल की धड़कन है इसको जिस दिन खतम कर दिया गया, उस दिन यहाँ पे हिंदुस्तान नहीं बचेगा, अलग-अलग स्टेट हो जाएंगे हिंदुस्तान नहीं बचेगा यही इनका लक्ष है, यह सोचते हैं कि सम्विधान के बिना दमका कर, डरा कर, पुलीस, CBI, ED, Incontext Department के साथ देश चलाया जा सकता है यह सोचते हैं, मीडिया के बिना देश चलाया जा सकता है, आप मीडिया को खरीच सकते हो, आप मीडिया को दबा सकते हो, आप मीडिया के रिपोर्टर्स का मुँ बंद कर सकते हो, मगर आप हिंदुस्तान की अवाज को नहीं दबा सकते हो इस अवाज को कोई नहीं दबा सकता दुनिया में कोई ताकत नहीं है जो इस अवाज को दबा सकती है बाईों और बेनों बीजेपी के एंपी ने कहा कि जैसे ही हम चुनाव जीतेंगे मैच फिक्स करके 400 सीटे जीतेंगे वैसे ही हम सम्विधान को बदल देंगे सम्विधान को रद कर देंगे ये ऐसे ही नहीं बोला गया ये टेस्ट करने के लिए आइडिया टेस्ट करने के लिए बीजेपी के एंपी ने बोला है ये लड़ाई सम्विधान को बचाने की लड़ाई है जैसे अकिलेश जी ने कहा सम्विधान चला जाएगा गरीबों के हक चले जाएंगे आरक्षन चला जाएगा और जो आपका धन है गरीबों का धन है किसानों का धन है मज़़ूरों का धन है वो पांच-छे लोगों के हाथ में चला जाएगा नोट बंदी की जी एस्टी लागू किया मुझे बताईए जी एस्टी से नोट बंदी से किस गरीब व्यक्ति को फाइदा हुआ किस छोटे दुकानदार को फाइदा हुआ किस किसान को फाइदा हुआ किस बेरोजगार युबा को फाइदा हुआ किसी को नहीं चालिस साल से सबसे जादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज है एक परसेंट लोगों के पास हिंदुस्तान का पूरा का पूरा धन 22 लोग हैं जितना धन उतने उनके हाथ में है उतना ही धन सत्तर करोड लोगों के हाथ में है यह संविधान को क्यों मिटाना चाहते हैं क्योंकि आपका धन जो है आपसे चीनना चाहते हैं मैंने जाती चंगरना की बात की किसानों के MSP की बात की युवाओं को रोजगार देने की बात की ये ही देश के सामने सबसे बड़े मुद्दे है मगर एक बात याद रखिए अगर आप लोगों ने पूरे गम से वोट नहीं दिया तो इनकी मैच फिक्सिंग काम्याब हो जाएगी ये आप भूलिये मत और जिस दिन मैच फिक्सिंग काम्याब हो गई उस दिन आपका समविधान हमारा समविधान खतम हो जाएगा जिस दिन समविधान खतम हो गया उस दिन हिंदुस्तान के दिल पर एक बहुत बड़ी चोट लगेगी तो ये जो चुनाओ है ये चुनाओ कोई मामुली चुनाओ नहीं है ये चुनाओ हिंदुस्तान को बचाने का समविधान को बचाने का और जो गरीबों का हक है किसानों का हक है पिछडे वर्गों का दलितों का आदिवासियों का गरीब जेनरल कास के लोगों का हक है उसको बचाने का हक उसको बचाने का चुनाओ है ये बात आप याद रखिए क्योंकि अगर ये चुनाओ जहां मैच फिक्सिंग की जा रही है वो पूरे देश को दिख रहा है बीजेपी के लोग कह रहे है कल मैंसे व्यक्ति मिलने आया मुझे कहता है मैं ट्रेन से आया मेरे साथ बीजेपी के कार्यकरता बैठे थे उन्होंने कहा कि कुछ ना कुछ गणबड है ये सचाई है एलेक्शन कमिशन के लोगों को नरेंद्र मोदी जी ने बैठाया दो नेताओं को दो चीफ मिनिस्टरों को जेल में डाला चुनाओ से कुछी महीने पहले अगर डालना था तो छे महीने बाद डाल देते छे महीने पहले डाल देते नई चुनाओ से दो तीन महीने पहले दो चीफ मिनिस्टर को डालना था आपने हमारे बैंक अकाउंट बंद किये बैंक अकाउंट बंद करने थे छे महीने पहले करते एक साल पहले करते छे महीने बाद करते कोई फरक नहीं पड़ता आप चाहते हो कि विपक्ष चुनाओं ना लड़ पाए और इसलिए आपने कॉंग्रेस पार्टी के बैंक अकाउंट रद किये आपने एलेक्शन कमिशन में अपने लोग बठाए आप जुडिशिरी पे दबाव डाल रहे हो क्योंकि आप चाहते हो कि मैच फिक्स हो समविधान रद किया जाए और आप सत्ता में रहो मगर भाई और बेहनो मैं सच बोलता हूँ और मेरी बात अब अच्छी तरह सुन लो अगर हिंदुस्तान में मैच फिक्सिंग का चुनाओ बीजेपी जीते और उसके बाद समविधान को उन्होंने बदला तो इस पूरे देश में आग लगने जा रही है जो मैंने का याद रखो ये देश नहीं बचेगा ये चुनाओ ये चुनाओ वोट वाला चुनाओ नहीं है ये चुनाओ हिंदुस्तान को बचाने वाला चुनाओ है समविधान की रक्षवाला चुनाओ है दन्यवाज जैहिद ये चुनाओ ये चुनाओ है